हेलो स्टूडेंट्स, आज हम मुगल सम्राट शाहजहाँ के बारे में चर्चा करेंगे, जिन्होंने 1627 ईस्वी से लेकर सोलह ईस्वी तक मुगल सम्राट के रूप में शासन किया। शाहजहाँ के बचपन का नाम खुर्रम था। इनका जन्म 5 जनवरी पंद्रह सौ बानवे ईस्वी को लाहौर में हुआ। शाहजहाँ की माता या खुर्रम की माता मारवाड़ के राजा उदय सिंह की पुत्री जगत गोसाई, जिसको जोधाबाई के नाम से भी जाना जाता था, थी। शाहजहाँ ने पहले नूर जहाँ गुट का प्रमुख सदस्य व सिंहासन का दावेदार था, किंतु नूर जहाँ द्वारा अपनी पुत्री लाडली बेगम का विवाह शहरयार से करने पर नूर जहाँ बादशाह के पद के लिए शहरयार की दावेदारी करने लगी। अतः शाहजहाँ ने 1623 ईस्वी में बगावत कर दी। 1627 ईस्वी में जहांगीर की मृत्यु के समय शाहजहाँ दक्षिण में था। अतः शाहजहाँ के ससुर आसफ खान ने खुसरो के बेटे the power बख्श को तख्त पर बैठाकर कूटनीतिक चाल चली तथा शाहजहाँ ने अपने भाइयों व प्रतिद्वंदियों का अंत करके अंत में the power बख्श को भी मार दिया। वह 4 फरवरी 1628 ईस्वी को आगरा के राज सिंहासन पर अबुल मुजफ्फर शहाबुद्दीन मोहम्मद साहिब किरान सानी की उपाधि लेकर बैठा। समकालीन इतिहासकारों ने the power बख्श को बलि का बकरा कहा। शाहजहाँ का विवाह नूरजहाँ के भाई आसफ खां की पुत्री अर्जुमंद बानो बेगम से 1612 ईस्वी में हुआ। वह इतिहास में मुमताज महल के नाम से प्रसिद्ध हुई तथा आगरा का प्रसिद्ध ताजमहल मुमताज की याद में शाहजहाँ ने बनवाया। 1631 ईस्वी में मुमताज की चौदहवें बच्चे को जन्म देते समय बुरहानपुर में मृत्यु हो गई। मुमताज की चौदह संतानों में केवल चार पुत्र व तीन पुत्रियाँ ही जीवित रही, जिसमें सबसे बड़ी पुत्री जहाँ आरा, जिनका जन्म 1614 ईस्वी में हुआ। उसके बाद दारा शिकोह, जिसका जन्म 1615 ईस्वी में, उसके बाद रोशन आरा, जिसका जन्म 1617 ईस्वी में, उसके बाद औरंगज़ेब, जिसका जन्म 1618 ईस्वी में, उसके बाद शुजा और उसके बाद मुराद और सबसे जो छोटी लड़की थी उसका नाम था गोहन आरा। इस प्रकार सबसे बड़ा लड़का दारा शिकोह और सबसे छोटा लड़का था मुराद। चार लड़के दारा शिकोह, औरंगज़ेब, शुजा और मुराद, तीन लड़कियाँ जहाँ आरा, रोशन आरा और गौहर आरा। मुमताज़ की दासी सतुनिसा खानम उसकी विशेष सलाहकार थी। मुमताज़ को मलिक ए जमानी की भी उपाधि प्राप्त थी। शाहजहाँ का अंतिम आठ वर्ष आगरा के किले के शाह बुर्ज मुसमन बुर्ज में बंदी की तरह रहा। इस समय उसकी बड़ी बेटी जहाँ आरा उसके साथ थी। शाहजहाँ का पहला, शाहजहाँ पहला मुगल शासक था जो अपने जीवन काल में गद्दी से उतार कर कैदी बनाया गया। शाहजहाँ की मृत्यु सोलह ईस्वी में हुई तथा उसे ताजमहल में मुमताज़ की कब्र के पास ही दफना दिया गया। अब हम शाहजहाँ के शासनकाल में जो मुगल साम्राज्य विस्तार हुआ उसके बारे में चर्चा करेंगे। सबसे पहले अहमदनगर का विलय। 1633 ईस्वी में अहमदनगर को मुगल साम्राज्य में मिला लिया गया। वह अंतिम निजाम शाही सुल्तान हुसैन शाह को कैद करके ग्वालियर के किले में भेज दिया गया। यह शाहजहाँ की एक बड़ी सफलता थी कि अहमदनगर को मुगल साम्राज्य के अधीन कर लिया गया। फतेह खां अहमदनगर अभियान में मुगलों का एक सेना नायक था। अहमदनगर के पतन के बाद शाहजी भोंसले अहमदनगर को छोड़कर बीजापुर की सेवा में चले गए। सोलह सौ छत्तीस ईस्वी में गोलकुंडा के शासक अब्दुल्ला कुतुब शाह ने मुगलों की अधीनता स्वीकार कर संधि कर ली। गोलकुंडा में ईरान के शाह के स्थान पर शाहजहाँ के नाम का खुतबा पढ़ा गया। वह सिक्कों पर भी शाहजहाँ का नाम सम्मिलित करवाया गया, क्योंकि संधि करने से पूर्व गोलकुंडा जा, गोलकुंडा का जो शासक था अब्दुल्ला कुतुब शाह, वह शिया धर्म से संबंधित था, इसीलिए अपने खुतबे में ईरान के शाह को पढ़ा जाता था। गोलकुंडा जो चार लाख हुनों का कर बीजापुर को देता था, वह माफ़ कर दिया गया। इसी समय गोलकुंडा का वजीर मीर जुमला, जिसका मूल नाम मोहम्मद सैयद था, गोलकुंडा छोड़कर मुगलों की सेवा में आ गया। मीर जुमला पहले फारसी व्यापारी था। मीर जुमला ने शाहजहाँ को कोहिनूर हीरा भेंट किया। सोलह सौ इकतीस ईस्वी में शाहजहाँ ने आसफ खां को बीजापुर पर आक्रमण करने के का आदेश दे दिया, परंतु आसफ खां का आक्रमण असफल रहा। इसके बाद शाहजहाँ ने महावत खां को दक्षिण का सूबेदार नियुक्त किया।
1636 ईस्वी में ही बीजापुर के शासक मोहम्मद आदिल शाह ने भी मुगलों से संधि कर मुगल आधिपत्य स्वीकार कर लिया। शाहजहाँ के समय दक्कन के मुगल वायसराय की राजधानी बुरहानपुर थी। इस प्रकार अहमदनगर को मुगल साम्राज्य में मिला लिया गया तथा बीजापुर और गोलकुंडा के शासकों से अधीनता स्वीकार करवाकर शाहजहाँ की दक्षिण नीति एक सफल नीति के रूप में परिणित हुई। अब हम शाहजहाँ की मध्य एशिया नीति के बारे में चर्चा करेंगे। बल्ख और बदख्शां हिंदुकुश पर्वत के उत्तर में स्थित थे तथा बुखारा के उज्बेक शासक नजर मोहम्मद के नियंत्रण में थे। बल्ख व बदख्शां में मुगल समर्थित शासक होने से काबुल व पश्चिमोत्तर सीमा पर उज्बेक खतरे को कम किया जा सकता था। बुखारा के शासक नजर मोहम्मद के बेटे अब्दुल अजीज ने विद्रोह कर दिया तो नजर मोहम्मद ने शाहजहाँ से मदद मांगी व बल्ख में शरण ली। शाहजहाँ ने बल्ख और बदख्शां के विरुद्ध पहला सैनिक अभियान शाहजादा मुराद और अली मर्दान के नेतृत्व में 1646 ईस्वी में भेजा। नजर मोहम्मद मुगलों के इरादे से आशंकित होकर ईरान भाग गया। शाहजहाँ ने पहले मुराद को बल्ख व बदख्शां का गवर्नर बनाया तथा सोलह ईस्वी में मुराद के स्थान पर औरंगज़ेब को गवर्नर बनाया। औरंगज़ेब ने अब्दुल अज़ीज़ के नेतृत्व वाली उज़्बेक सेना को बुरी तरह पराजित किया, किंतु स्थानीय विद्रोह व ईरानी सम्राट शाह अब्बास द्वितीय के बढ़ते हस्तक्षेप के कारण शाहजहाँ ने औरंगज़ेब को बल्ख व बदख्शां को खाली कर वापस आने का आदेश दे दिया। शाहजहाँ के बल्ख अभियान, जो कि सोलह सौ छियालीस सैंतालीस ईस्वी में किया गया, का उद्देश्य बल्ख व बदख्शां में एक मित्रवत शासन की स्थापना करना था, न कि मुगल साम्राज्य की वैज्ञानिक सीमा निर्धारित करना। इसके अतिरिक्त शाहजहाँ मुगलों के गृह प्रदेश समरकंद व फरगना को जीतने का इच्छुक भी नहीं था। बल्ख अभियान से मुगलों की प्रतिष्ठा प्रतिष्ठा तो थोड़े समय के लिए बढ़ी, किंतु इसके कोई राजनीतिक फायदे मुगलों को नहीं मिले तथा चार करोड़ रुपए से ज़्यादा खर्च हुए। शाहजहाँ की मध्य एशिया नीति पूर्णतः विफल रही।
अब हम शाहजहाँ के अंतिम दिनों में हुए उत्तराधिकारी युद्ध के बारे में अध्ययन करेंगे, जो कि सोलह सौ सत्तावन अट्ठावन ईस्वी में हुआ। उत्तराधिकारी युद्ध में जहाँ आरा, जो शाहजहाँ की सबसे बड़ी बेटी थी, ने दारा शिकोह, रोशन आरा ने औरंगज़ेब और गोहन आरा ने मुराद बख्श का पक्ष लिया। शाह शुजा ने बंगाल में तथा मुराद ने गुजरात में अपने आप को बादशाह घोषित कर दिया। औरंगज़ेब ने कूटनीतिक चुप्पी रखी और औरंगज़ेब दक्षिण का सूबेदार था इस समय। उत्तराधिकारी युद्ध में पहला युद्ध हुआ बहादुरगढ़ का युद्ध, जो कि 14 फरवरी सोलह सौ अट्ठावन ईस्वी को लड़ा गया। शाह शुजा व शाही सेना के बीच बनारस के पास बहादुरगढ़, जिसको बहादुरपुर भी कहते हैं, यह वर्तमान में उत्तर प्रदेश में स्थान है, नामक स्थान पर 14 फरवरी सोलह सौ अट्ठावन ईस्वी को युद्ध हुआ, जिसमें शाह शुजा हार गया। शाही सेना का नेतृत्व इस समय सुलेमान शिकोह, जो कि दारा शिकोह का पुत्र था, वह मिर्जा राजा जयसिंह कर रहे थे। उत्तराधिकारी युद्ध में दूसरा युद्ध हुआ धर्मत का युद्ध, जो कि 15 अप्रैल सोलह सौ अट्ठावन ईस्वी को लड़ा गया। औरंगज़ेब और मुराद की सेना ने उज्जैन के पास धर्मत नामक स्थान पर जसवंत सिंह व कासिम खां के नेतृत्व वाली शाही सेना को पराजित किया। जसवंत सिंह जब धर्मत से पराजित होकर जोधपुर आया तो उनकी रानी ने उसे किले में नहीं घुसने दिया। अब हम अगला युद्ध सामूगढ़ का युद्ध देखते हैं, जो कि 29 मई सोलह सौ अट्ठावन ईस्वी को लड़ा गया। आगरा के पास लड़े इस निर्णायक युद्ध में औरंगज़ेब व मुराद की सम्मिलित सेना ने दारा शिकोह को पराजित कर आगरा पर कब्जा किया। शाहजहां को बंदी बनाकर आगरे के किले में मुसम्मन बुर्ज में कैद कर दिया गया। सामूगढ़ की जीत के बाद औरंगज़ेब ने मुराद को बंदी बनाकर ग्वालियर के दुर्ग में भेज दिया, वह उसकी हत्या करवा दी। अगला युद्ध खजुआ का युद्ध, जो 5 जनवरी सोलह सौ उनसठ ईस्वी को लड़ा गया। इलाहाबाद के निकट खजुआ के युद्ध में औरंगज़ेब ने शाह शुजा को पराजित किया। शुजा अराकान बर्मा भाग गया, जहाँ उनकी मृत्यु हो गई। उत्तराधिकारी युद्ध में सबसे अंत में लड़ा गया युद्ध देवराई का युद्ध था, जो कि अप्रैल सोलह सौ उनसठ ईस्वी में हुआ। अजमेर के निकट दोराई या देवराई घाटी में औरंगज़ेब ने दारा को अंतिम रूप से पराजित कर दिया। मलिक जीवन नामक बलूची सरदार के विश्वासघात के कारण दारा पकड़ा गया। वह उसे न्यायाधीशों ने विधर्मी घोषित कर मृत्युदंड दे दिया। दारा की पत्नी नादिरा बेगम का भी बीमारी के कारण दादर में स्वर्गवास हो गया। मलिक जीवन ने दारा व उसके पुत्र सिपिहर शिकोह को औरंगज़ेब को सौंप दिया। इतिहासकार बर्नियर ने दारा को मृत्युदंड देते हुए अपनी आँखों से देखा। फ्रांसीसी डॉक्टर बर्नियर सोलह सौ अट्ठावन ईस्वी में शाहजहाँ के अंतिम समय में भारत आया था। दारा को हुमायूं के मकबरे में दफना दिया गया। धन्यवाद।